Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो SSC CHSL 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आए थे सभी टोटल 21 शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ था। तो 21 शिफ्ट में जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आए हैं वो सब हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और एक चीज़ समझ में ये आया कि करंट अफेयर्स कहाँ से पूछा गया है ना, तो पूरे क्वेश्चन को सेट करते वक्त ये समझ में आया कि अक्टूबर 2020 से लेकर अप्रैल 2021 तक के बीच में जो है करंट अफेयर्स 90% से भी ज़्यादा है। मुझे तो कोई ऐसा क्वेश्चन दिखा ही नहीं जो कि रिसेंट का करंट अफेयर्स हो, यानी कि अक्टूबर 2020 का करंट अफेयर्स था, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, यही आठ महीने का, सात आठ महीने का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन जो है 90% से भी ज़्यादा पूछा गया है। और एक देखिए, एक सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि एग्ज़ाम जो है हुआ है आपका अप्रैल 2022 में और करंट अफेयर्स ठीक एक साल पहले का, यानी कि अप्रैल 2021 से पहले का करंट अफेयर्स पूछा गया, इसके 6 से 8 महीना पहले का। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो CHSL का भी एग्ज़ाम होगा 2022 में हो रहा है CHSL 2021 का एग्ज़ाम, तो ये भी जो है सेम CHSL CGL के एग्ज़ाम की तरह ही पूछेगा, यानी कि CHSL के भी एग्ज़ाम में करंट अफेयर्स का क्वेश्चन जो है ये उसी तरीके से अक्टूबर से लेकर मई 2021 तक के बीच का ही करंट अफेयर्स होगा 90% से भी ज़्यादा। तो इसीलिए ये अक्टूबर 2020 से लेकर मई 2021 तक का आप लोगों को करंट अफेयर्स कवर करना पड़ेगा। और रिसेंट का अगर आपने कर लिया है तो वो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको अक्टूबर से लेकर मई 2021 तक का ही करंट अफेयर्स कवर करना पड़ेगा। ठीक है, जब आप ये पूरा सेशन देखेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि करंट अफेयर्स कहाँ से कहाँ तक का पूछा गया है, है ना। और CGL और CHSL का जो है पैटर्न बिल्कुल सेम रहेगा करंट अफेयर्स का। चलिए हम सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ डायरेक्ट देखिए पहला क्वेश्चन है कि who among the following became the chief minister of Uttarakhand in March 2021। Direct यहाँ पर मेंशन है मार्च 2021, है ना। तो इसी तरीके से अप्रैल 2021 लास्ट मैंने देखा था इस, ठीक है, और अक्टूबर, सितंबर यही सब मेंशन किया हुआ है, इस इस मंथ का जो है करंट अफेयर्स पूछा गया है। देखिए यहाँ पर क्या होगा, निम्नलिखित में से कौन मार्च 2021 में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री बने, तो राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर 4 होगा, तीरथ सिंह रावत यहाँ पर करेक्ट आंसर है। और प्रेजेंट टाइम में कौन है चीफ मिनिस्टर? तो पुष्कर सिंह धामी है। गवर्नर कौन है? तो गुरमीत सिंह है। और यहाँ पर राज्यसभा सीट 3 है, लोकसभा सीट 5 है उत्तराखंड का। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। समझ में आ गया आप लोगों को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following days is celebrated as world water day, यानी कि विश्व जल दिवस किस दिन को मनाया जाता है? तो राइट आंसर क्या होगा? 22 मार्च होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। 22 मार्च को होता है वर्ल्ड वाटर डे। देखिए 2021 का थीम क्या है वर्ल्ड वाटर डे का? वैल्यूइंग वाटर। और 2022 का थीम क्या है? Ground water making the invisible visible जो है ये है 2022 का थीम, है ना। इस सबको भी याद करते चलना है आप लोगों को। नेक्स्ट है the theme for international mother's earth day 2021 was, है ना। सभी क्वेश्चन में आप देखेंगे 2021 2020 का ही है, 2022 का तो आपको एक भी क्वेश्चन दिखेगा ही नहीं। इसीलिए हम आपको फिर समझा रहे हैं कि CHSL के लिए जो है आपको अक्टूबर 2020 से लेकर मई 2021 तक का जो है बहुत अच्छे से करंट अफेयर्स करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ देखिए इंटरनेशनल मदर अर्थ डे 2021 का जो है थीम क्या है? तो देखिए राइट आंसर यहाँ पर क्या है? रीस्टोर आवर अर्थ है, ये है थीम 2021 का। 2021 का थीम क्या है? रीस्टोर आवर अर्थ। और थीम क्या है अर्थ डे का 2022 का? तो invest in our planet, invest in our planet जो है ये है 2022 का थीम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which of the following teams won the Indian Super League 2020-21। तो किस टीम ने इंडियन सुपर लीग 2020-21 जीती है? तो राइट आंसर क्या होगा? मुंबई सिटी एफसी, यहाँ पर option number 2 Mumbai city FC ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the former Spanish player Antonio Lopez Habas was the coach at the Hero ISL 2020-21 of which of the following football teams. तो पूर्व के जो स्पेनिश फुटबॉलर हैं एंटोनियो लोपेज हबास निम्नलिखित में से किस फुटबॉल टीम के हीरो ISL 2020-21 में कोच थे? तो ATK मोहन बगान होगा यहाँ पर correct answer. Okay, next, international day for monument and site 2021 का थीम क्या है? जितने भी थीम्स पूछे जा रहे हैं ये सब 2021 का पूछा गया था। तो राइट आंसर क्या होगा? थीम क्या था? International day for monuments and site. तो राइट आंसर यहां पर क्या होने वाला है?
राइट आंसर होगा कॉम्प्लेक्स पास्ट डाइवर्स फ्यूचर, ये है थीम। ठीक है, देखिए यहाँ क्या है थीम 2021 का, कॉम्प्लेक्स पास्ट डाइवर्स फ्यूचर है थीम। और यहाँ देखिए 2022 जो है इसमें क्या था थीम, तो हेरिटेज एंड क्लाइमेट है थीम 2022 का। 18 अप्रैल को होता है ये international day for monuments and site. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि justice dash was appointed chief justice of the Supreme Court of India with effect from 24 April 2021। Okay, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? न्यायमूर्ति डैश को 24 अप्रैल 2021 से भारत के सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। तो राइट आंसर क्या होगा? एनवी रमना यहाँ पर होगा करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए next question, for which of the following teams is the former Indian football captain Sunil Chhetri played in 2021? तो पूर्व जो है भारतीय फुटबॉल कप्तान सुनील छेत्री निम्नलिखित में से किस टीम के लिए 2021 में खेले हैं? तो किस टीम के लिए खेले हैं? तो बेंगलुरु एफसी के लिए ये खेले हैं सुनील छेत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash was conferred the honorary rank of general of the Nepali army in November 2020। देखिए यहाँ नवंबर 2020 मेंशन कर दिया गया है। तो डैश को नवंबर 2020 में नेपाली सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया था। किसको? तो जनरल एम एम नारवने को सम्मानित किया गया था, जनरल एम एम नारवने को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, justice N V Ramana appointed as the 48 chief justice of India hails from which of the following state? तो किस स्टेट से ये आते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। जस्टिस जो है एन वी रमना ये किस राज्य से हैं? तो आंध्र प्रदेश से हैं, आंध्र प्रदेश होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the first women hockey player to receive the Rajiv Gandhi Khel Ratna award. तो फर्स्ट वोमेन हॉकी प्लेयर कौन है जिसको जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया? तो रानी रामपाल होगा, रानी रामपाल को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Odisha has set dash as the target year for providing 100% functional household tap water connection in every rural household. तो ओडिशा ने प्रत्येक ग्रामीण घर में 100% कार्यात्मक घरेलू नल के पानी के कनेक्शन प्रदान करने के लिए लक्ष्य वर्ष के रूप में डैश निर्धारित किया है। तो कब तक, किस वर्ष तक जो है ये प्रोवाइड कर दिया जाएगा? तो 2023 से 2024 ये है एस्टिमेटेड डेट।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सोशल हार्मनी पुस्तक के लेखक हैं? सोशल हार्मनी पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये हैं नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी हैं इस बुक के लेखक सोशल हार्मनी के। सोशल मीडिया पे भी बहुत एक्टिव रहते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी किताब भी है सोशल हार्मनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following cities will be known as the sports city of India from February 2021। देखें यहाँ फिर मेंशन है फरवरी 2021, तो वही हम आपको बोले नहीं कि अक्टूबर 2020 से लेकर अप्रैल 2020 तक का करंट, 21 तक का करंट अफेयर जो है बहुत सारा पूछा गया है, 90% से भी ज़्यादा। तो यहाँ राइट आंसर होगा अहमदाबाद, है ना, अहमदाबाद होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है नोबेल प्राइज इन लिटरेचर 2020। 2020 का नोबेल प्राइज किसे मिला है लिटरेचर के क्षेत्र में, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो CHSL के लिए क्या इंपॉर्टेंट होगा, 2021 का सभी नोबेल प्राइज आपको पढ़ लेना है। तो यहाँ पर किसे मिला गया था लिटरेचर के क्षेत्र में नोबेल प्राइज, तो लुइस ग्लुक को मिला था। लुइस ग्लुक होगा right answer. Next question, which of the following cities won the hosting rights of the 2030 Asian Games in December 2020? तो निम्नलिखित में से किस शहर ने दिसंबर 2020 में 2030 एशियाई खेलों की मेजबानी के अधिकार जीते हैं? तो दोहा ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Who among the following was elected as the president of the Asian Cricket Council in January 2021? तो कौन है अध्यक्ष, किसे अध्यक्ष के रूप में चुना गया है एशियाई क्रिकेट परिषद का? तो जय शाह होगा यहाँ पर correct answer, Jay Shah. Next question है, who among the following athletes was appointed as the deputy superintendent of police by the Assam government in February 2021? तो असम सरकार द्वारा पुलिस उपाधीक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, किस एथलीट को? तो दूती चंद, सॉरी हिमा दास को जो है ये सिलेक्ट किया गया है, ठीक है, अपॉइंटेड किया गया है हिमा दास को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the union budget, और हाँ यूनियन बजट से भी बहुत सारा क्वेश्चन आया है, है ना, तो आप लोगों को यूनियन बजट भी बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है। 2021-22 का तो निश्चित है कि पढ़ के जाना है, और 2022-23 का भी पढ़ के जाना है। तो as per the union budget of 2021-22 how many textile parks are to be set up in 3 years?
तो कितने टेक्सटाइल पार्क स्थापित किए जाने हैं, टोटल कितने स्थापित किए जाने हैं? तो सेवन स्थापित किए जाने हैं, ठीक है। सेवन टेक्सटाइल पार्क जो है सेटअप होगा आने वाले तीन सालों में। नेक्स्ट है, in December 2020 dash became the first country in the world to approve sale of lab grown chicken product, है ना। तो दिसंबर 2020 में डैश प्रयोगशाला में उगाए गए चिकन उत्पादों की बिक्री को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये है सिंगापुर, सिंगापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who among the following became the first Indian Indian to win the Miss Deaf World title? तो निम्नलिखित में से कौन मिस डेफ वर्ल्ड का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय बनी है? उनका नाम क्या है? उनका नाम है विदिशा बलियन, विदिशा बलियन नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who among the following female wrestler won the Ukraine wrestling tournament in February 2021? तो किस महिला पहलवान ने फरवरी 2021 में यूक्रेन कुश्ती टूर्नामेंट जीता है? उनका नाम है विनेश फोगट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the repo rate? Repo rate क्या है? अगर हम देखिए यहाँ अप्रैल मेंशन है, 7 अप्रैल 2021 तक जो है रेपो रेट क्या था, तो ये अप्रैल तक का करंट अफेयर्स पूछा गया है। तो 7 अप्रैल 2021 तक का क्या था रेपो रेट, और अभी भी प्रेजेंट टाइम में भी रेपो रेट 4% ही है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है, 4% प्रेजेंट टाइम में भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो नॉवल है क्यू एंड ए, इसके ऑथर कौन है? निम्नलिखित में से कौन जो है क्यू एंड ए के लेखक हैं? उनका नाम क्या है? विकास स्वरूप इनका नाम है, विकास स्वरूप है लेखक। नेक्स्ट है, as of April 2021 who among the following is the only Indian long jumper to have qualified for the Tokyo Olympics 2021? तो निम्नलिखित में से कौन जो है टोक्यो ओलंपिक 2021 के लिए क्वालिफाई करने वाला एकमात्र भारतीय लॉन्ग जंपर है? तो उन, इनका नाम क्या है? श्री शंकर मुरली है इनका नाम, श्री शंकर मुरली। ये फर्स्ट इंडियन है, ठीक है, ओनली इंडियन है जिन्होंने क्वालिफाई किया था लॉन्ग जंपर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following sports was included in the Khelo India Youth Games 2021?
तो किस खेल को जो है शामिल किया गया है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में? किस गेम को शामिल किया गया? तो योगासन को शामिल किया गया है। तो राइट आंसर क्या होगा? योगासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the government of India held a vaccination programme called Tika Utsav from dash. तो भारत सरकार ने डैश से टीका उत्सव नामक एक टीकाकरण कार्यक्रम आयोजित किया है। तो कब से कब तक? तो देखिए 11 से लेकर 14 अप्रैल 2021 तक के बीच में है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 में क्या है? Who among the following was India's longest serving prime minister as of April 2021? इस बार जो सीजीएल का एग्जाम हुआ है उसमें डेडलाइन केवल अप्रैल तक का ही था, मतलब अप्रैल तक का ही करंट अफेयर्स पढ़ना था। और हम बार बार कह रहे हैं कि CHSL के लिए जो है आपको मई तक का करंट अफेयर्स पढ़ना है, क्योंकि एग्जाम आपका मई में होने वाला है। और SSC अपने जिस, जिस साल SSC एग्जाम ले रहा है उससे ठीक एक साल पहले का करंट अफेयर्स वो पूछ रहा है। तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू। सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले कौन प्रधानमंत्री थे? जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country does Dominic Thiem the winner of 2020 US Open men's championship presents represents? तो यूएस ओपन मेंस चैंपियनशिप के विजेता डोमिनिक थीम्स किस देश के का प्रतिनिधित्व करते हैं? किस देश से हैं? तो ऑस्ट्रिया से हैं। ऑस्ट्रिया हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per economic survey 2020-21 India's real GDP is estimated to grow by dash in financial year 2021-22। तो 11% से यहाँ पर ग्रो करने वाला है, 11%। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The dash aims to provide tap water connection to every rural household by 2024। तो डैश का लक्ष्य 2024 तक जो है हर ग्रामीण घर में नल के पानी का कनेक्शन उपलब्ध कराना है। तो किस मिशन के तहत ये उपलब्ध कराना है? तो जल जीवन मिशन के तहत जो है हर ग्रामीण घर में नल के पानी का कनेक्शन जो है उपलब्ध कराना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who among the following is the director of the Nehru Centre in London as of April 2021? तो निम्नलिखित में से कौन जो है अप्रैल 2021 तक लंदन में नेहरू सेंटर के निर्देशक हैं?
तो कौन है ये? तो राइट आंसर क्या होगा? अमीश त्रिपाठी। अमीश त्रिपाठी यहाँ पे राइट आंसर है, अमीश त्रिपाठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per union budget 2021-22 fiscal deficit is estimated at dash percent of GDP in 2021-22। तो कितना है फिस्कल डेफिसिट? तो 6.8% है, 6.8% है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash received the global goalkeeper award by Bill and Melinda Gates Foundation for Swachh Bharat Abhiyan on 24 September 2019। अब देखिए ये 2019 का पूछा गया, तो ये ऐसा ऐसा एक दो ही क्वेश्चन है, बट मैक्सिमम क्वेश्चन अक्टूबर से लेकर अप्रैल तक का है। तो ये किसे मिला गया था? नरेंद्र मोदी को मिला था ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड। ये किसके द्वारा दिया जाता है? Bill and Melinda Gate Foundation के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, badminton player dash won the All England Open men single title in March 2021। तो बैडमिंटन खिलाड़ी डैश ने मार्च 2021 में ऑल इंग्लैंड ओपन पुरुष एकल खिताब जीता है। इनका नाम क्या है? इनका नाम है ली जी जिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following Indian wrestler became world number 1 in 65 KG free style wrestling in March 2021। तो निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय पहलवान मार्च 2021 में 65 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती में विश्व का नंबर 1 खिलाड़ी बना है? इनका नाम क्या है? बजरंग पूनिया इनका नाम है, ठीक है, बजरंग पूनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the projected growth rate of gross domestic product for India in 2021 as given by the International Monetary Fund in April 2021? तो 12.5% हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट है, who became the first player to hit 356 during IPL 2021? तो आईपीएल 2021 के दौरान 350 छक्के लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ऐसे भी सिक्स कौन सबसे ज़्यादा मारता है आईपीएल में? तो क्रिस गेली है, तो क्रिस गेली होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following is the president of Federation of Indian Chamber of Commerce and Industries as of April 2021? तो 2021 जो है यहाँ पर अप्रैल 2021 तक के जो है कौन थे प्रेसिडेंट?
फिक्की के देखिए, फिक्की का प्रेसिडेंट हमेशा हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर सीजीएल सीएचएसएल 2020 के भी बात करें उसमें भी फिक्की का पूछा जाता है प्रेसिडेंट। तो उदय शंकर जो है ये है, ये थे अप्रैल 2021 तक। उसके बाद करेंट में कौन बना? तो संजीव मेहता। अभी प्रेजेंट टाइम में कौन है फिक्की के प्रेसिडेंट? तो संजीव मेहता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following was named Wisden Almanack ODI player of the 2010 in April 2021। तो निम्नलिखित में से किसे जो है अप्रैल 2021 में विजडन अल्मैनिक के 2010 के ओडीआई खिलाड़ी के रूप में नामित किया गया था? तो विराट कोहली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है under the Jal Jeevan Mission what is the target year to provide functional household tap connection to every rural household in India. तो अभी हम लोगों ने देखा कि 2024 तक जो है ये टारगेट किया गया था कि सब ग्रामीण क्षेत्र में जो है नल का पानी जो है उपलब्ध कराया जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? 2024 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following was selected for the inaugural Chhattisgarh Virani award in April 2021। तो निम्नलिखित में से किसे अप्रैल 2021 में उद्घाटन छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार के लिए चुना गया था? अच्छा, वीरनी अवार्ड के लिए चुना गया है किसे? इनका नाम क्या है? दूती चंद को चुना गया था। ठीक है, दूती चंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following two teams played against each other in the final match of IPL 2021। अगर आईपीएल आप लोग देखते होंगे तो ये क्वेश्चन तो 100% है कि सही आपका हो गया होगा एग्जाम में कि जो फाइनल हुआ था मैच आईपीएल 2021 में वो किस दो टीम के बीच हुआ था? तो मुंबई इंडियंस के बीच हुआ था और आरसीबी के बीच हुआ था, रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के बीच हुआ था फाइनल मैच, जिसमें मुंबई इंडियंस ने जीत लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following won the cross crossword book award 2020 for a debut novel. तो निम्नलिखित में से किसने जो है अपने पहले उपन्यास में ही जो है क्रॉसवर्ड बुक अवार्ड 2020 जीता? इनका नाम क्या था? माधुरी विजय। माधुरी विजय इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following is the author of the epic poem Kamayani. ठीक है, इसके ऑथर कौन है? तो जयशंकर प्रसाद हैं।
कामायनी के कौन है ऑथर? तो जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू लाइफ्स, टू लाइफ्स के कौन है ऑथर? ये फेमस बुक है, है ना, कौन है इसके ऑथर? तो विक्रम सेठ हैं इसके ऑथर टू लाइफ्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is India's first paperless budget? तो निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला पेपरलेस बजट है? तो पेपरलेस बजट जो है ये 2021-22 सत्र में हुआ था, ठीक है, paperless budget, union budget 2021-22। Next question है इंडिया विंस फ्रीडम के ऑथर कौन है? ये बहुत बार पूछा जाता है, इंडिया विंस फ्रीडम के ऑथर कौन है? तो अबुल कलाम आजाद होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following states became the first state in India to provide 100% tap water supply in rural area in 2020? तो निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है 2020 में ग्रामीण क्षेत्रों में 100% नल जल आपूर्ति प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया? तो पहला राज्य कौन बन गया, यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? पहला राज्य बना है यहाँ पर गोवा। ओके, गोवा होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in which of the following cities was the 2020 Asian wrestling championship held? 2020 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित की गई थी? तो ये किया गया था न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली होगा राइट आंसर। तो अभी तक 50 क्वेश्चन हो गया, कितना आपका सही हो रहा है, आ भी रहा है कोई क्वेश्चन कि नहीं? मेरे हिसाब से इस 50 में से 30 क्वेश्चन तक में तो आप लोगों ने आराम से सॉल्व कर लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है actor dash was conferred with the life time achievement award at the Filmfare award 2021। तो किस अभिनेता को जो है फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ये हो जाएगा इरफान खान। अब ये नहीं है, है ना, इनका डेथ हो चुका है, तो इरफान खान होगा राइट आंसर। बेहतरीन कलाकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to economic survey 2020-21 India's real GDP is projected to record dash growth in the fiscal year 2021-22। तो 11% होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2021 तक मौजूदा ओलंपिक पुरुष फील्ड हॉकी चैंपियन कौन है? तो कौन है? तो ये है अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following cities were the first and second test cricket matches 2021 between India and England held? तो किस सिटीज़ में हुआ था, किस शहर में भारत और इंग्लैंड के बीच पहला और दूसरा टेस्ट क्रिकेट मैच आयोजित किया गया था? अब देखिए ये है question easy but tricky question आ गया है कि किस सिटीज़ में आयोजित किया गया था। अब किसको ध्यान रहेगा, तो चेन्नई हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, चेन्नई में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Abel prize of 2021 in mathematics ये किसे मिला है? तो राइट आंसर क्या होगा, लास्जलो लोवासा जो है यहाँ पर होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर 2020 किसे मिला? 2020 में जो है जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर किसे मिला? तो एस हरीश को मिला है JCB prize for literature. Next question है, which of the following states won the maximum number of medals at the Khelo India Youth Games 2020? तो किस राज्य ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में सबसे अधिक पदक जीते हैं? तो महाराष्ट्र जीता है सबसे अधिक पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following was nominated for the Saraswati Samman 2020? तो किसे सरस्वती सम्मान 2020 के लिए नामांकित किया गया था? तो राइट आंसर क्या होगा, शरण कुमार लिम्बाले होगा यहाँ पर correct answer, Sharan Kumar Limbale. Next question है, who among the following won the All England Open Badminton Championship 2020 in the main single category? तो किसने जो है पुरुष एकल वर्ग में All England Open Badminton Championship 2020 जीती है? तो इनका नाम क्या है, विक्टर एक्सलेशन होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। ठीक है, विक्टर ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a foreign bank operating in India as of 31st May 2021? तो निम्नलिखित में से कौन 31 मई 2021 तक भारत में कार्यरत एक विदेशी बैंक है, है ना? तो कौन है? तो बी एन पी परिबास जो है यहाँ पर ये वो बैंक है, है ना, परिबास यहाँ बैंक है, राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो गया यहाँ पर, Who among the following is the author of the book The Coalition Years? इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जो है यहाँ पर होगा राइट आंसर, प्रणब मुखर्जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि according to the union budget 2020-21 the bank credit growth as of January 1 2021 stood at dash percent. तो केंद्रीय बजट 2020-21 के अनुसार 1 जनवरी 2021 तक बैंक ऋण वृद्धि डैश प्रतिशत थी, तो 6.7 प्रतिशत थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following created a national record in the javelin throw event at the third Indian Grand Prix meet in March 2021। तो निम्नलिखित में से किसने मार्च 2021 में तीसरे भारतीय ग्रैंड प्रिक्स मीट में भाला फेंक स्पर्धा में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? तो on and only Neeraj Chopra, javelin throw का नाम आएगा, नीरज चोपड़ा यहाँ पर होगा राइट आंसर। ओलंपिक में इन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता है। नेक्स्ट है World Health Organization which day was which day has been declared by the World Health Organization as hand hygiene day? Hand hygiene day ये कब होता है? ये होता है फिफ्थ मई को, ठीक है, फिफ्थ मई। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following is an Indian professional tennis player? इसमें से टेनिस प्लेयर कौन है? प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर यहां पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो अंकिता रैना होगा राइट आंसर। अंकिता रैना एक प्रोफेशनल टेनिस खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash ranked first on Forbes list of highest paid female athlete 2020। तो हाईएस्ट पेड फीमेल एथलीट कौन है? तो नोआमी ओसाका होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नोआमी ओसाका ये हाईएस्ट पेड फीमेल एथलीट हैं और ये जापानीज प्लेयर हैं। ये भी पूछ सकता है ये किस देश की प्लेयर हैं, तो जापानीज हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among 12 people chosen for the International Anti Corruption Champions Award constituted by the United States Department of State in February 2021। तो राइट आंसर क्या होगा? अंजलि भारद्वाज होगा यहाँ पर correct answer, Anjali Bhardwaj. Next question है who which of the following titles was held by Prince Philip the late husband of Queen Elizabeth II until his death in April 2021। तो महारानी जो हैं एलिजाबेथ द्वितीय के दिवंगत पति प्रिंस फिलिप ने अप्रैल 2021 में अपनी मृत्यु तक निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि धारण की थी? तो कौन सी उपाधि धारण की थी? तो ड्यूक ऑफ एडिनबर्ग होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was nominated for the thirty GD Birla award for scientific research for his outstanding contribution to engineering science in April 2021।
तो राइट आंसर क्या होगा? सुमन चक्रवर्ती यहाँ पर होगा correct answer, Suman Chakraborty. Next question है, in March 2021 Bhavani Devi became the first Indian dash to qualify for the Olympics. ठीक है, यहाँ पर भवानी देवी से क्वेश्चन बार बार पूछा ही जाता है, है ना, या तो पूछ देता है वो कौन से गेम की प्लेयर हैं, तो यहाँ क्या होगा? फेंसर होगा यहाँ पर right answer, fencer. Next question है, Who among the following was appointed as the brand ambassador of Eat Fit in March 2021? तो कौन है यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर ईट डॉट फिट के? तो राइट आंसर क्या होगा? देवदत्त पडिक्कल होगा यहाँ पर राइट आंसर। ये है ब्रांड एम्बेसडर, मार्च 2021 तक वही थे ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट है, द यूनियन बजट 2021-22 has recommended a voluntary scrapping policy for vehicles based on fitness test after a period of dash years for professional vehicles. तो केंद्रीय बजट 2021-22 ने व्यक्तिगत वाहनों के लिए डैश वर्षों की अवधि के बाद फिटनेस परीक्षक परीक्षणों के आधार पर वाहनों के लिए स्वैच्छिक, ठीक है, स्क्रैपिंग नीति की सिफारिश की है। तो 20 इयर्स होगा यहाँ पर राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following states was allocated the highest budget for highway project in union budget 2021-22? तो केंद्रीय बजट 2021-22 में निम्नलिखित में से किस राज्य को राजमार्ग परियोजनाओं के लिए सबसे अधिक बजट आवंटित किया गया था? तो तमिलनाडु होगा यहाँ पे राइट आंसर। ठीक है, तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनएकस्टम्ड अर्थ के ऑथर कौन है, है ना, इस बुक के ऑथर कौन है? तो झुम्पा लाहिड़ी की कोई किताब हो और वो क्वेश्चन नहीं है एग्जाम में, ऐसा हो नहीं सकता है। तो अनएकस्टम्ड अर्थ के ऑथर हैं झुम्पा लाहिड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 275। In March 2021 cricketer Kieron Pollard hit 6 sixes in an over in a match against. तो देखिए, सबसे पहले तो आपको याद होगा कि 2007 में हुआ था ना टी ट्वेंटी सीरीज, उसमें युवराज सिंह ने 6 बॉल पे 6 छक्का मारा था। अब जो है कीरोन पोलार्ड ने भी जो है सिक्स एक ओवर में 6 छक्का लगाए हैं। किस टीम के खिलाफ? तो श्रीलंका के खिलाफ, है ना। और युवराज सिंह इंग्लैंड के खिलाफ लगाए थे 6 बॉल पे 6 छक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनफिनिश्ड अ मेमोयर। ये तो एकदम एक्सपेक्टेड था कि क्वेश्चन आएगा ही आएगा एग्जाम में। ये तो बुक एंड ऑथर में मैंने आपको कितनी बार करवाया था। प्रियंका चोपड़ा जोनास होगा राइट आंसर।
और अभी तक देखिए टोटल 76 क्वेश्चन हुआ है, और कोई अगर ऐसा स्टूडेंट है जो मेरे हर करंट अफेयर्स का वीडियो देखा होगा तो उसको कम से कम यहाँ पर 30 से 35 ऐसा क्वेश्चन होगा जो मेरे कंटेंट से ही एग्जाम में क्वेश्चन आया था। जो भी क्वेश्चन 2020 का था वो तो मे बी मेरे कंटेंट से ना हो, है ना। सीजीएल 2020 के टाइम हम करवाए होंगे करंट अफेयर्स, उसमें का भी बहुत सारा क्वेश्चन था, बट कोई नहीं। CHSL के लिए जो करंट अफेयर्स होगा वो अक्टूबर 2020 से ही हम कवर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in the 2020-21 season each NBA team played dash regular season games, है ना। 2020-21 सीजन में प्रत्येक NBA team ने डैश नियमित सीजन के खेल खेले हैं। तो राइट आंसर क्या होगा? 72 होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following Hero Indian Super League team associated, ठीक है, Sergio Lobera as its head coach in October 2020। तो निम्नलिखित में से किस Hero Indian Super League team ने अक्टूबर 2020 में सर्जियो लोबेरा का को अपना मुख्य कोच नियुक्त किया था? तो मुंबई सिटी ने किया था। मुंबई सिटी ने जो है किसे अपॉइंटेड किया था कोच के रूप में? तो सर्जियो लोबेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसे वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया था? तो वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे दिया गया था? तो रमेश पोखरियाल को मिला है। रमेश पोखरियाल होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस, ठीक है, at the national award 2021 किसे मिला बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस? ये मिला है पल्लवी जोशी को, best supporting actress. Next question है as per economic survey 2020-21 during the first half of the financial year 2020-21 the services sector contracted by almost. तो सेवा क्षेत्र में लगभग कितना प्रतिशत का जो है अनुबंध हुआ है? तो 16% का, 16% होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following countries will host the 2023 AIBA men's world boxing championship. तो निम्नलिखित में से कौन सा देश 2023 AIBA men's world boxing championship की मेजबानी करेगा? तो उज्बेकिस्तान करने वाला है, ठीक है, उज्बेकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was the chief justice of India designate in April 2021। अब देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो ये तो देखा ही गया है। हम इससे पहले आपको वोकैबुलरी का भी जो सेशन करवाए थे उसमें भी आपने देखा कि चार या पांच ऐसे क्वेश्चन थे जो कि रिपीट हुआ है। यहाँ भी सेम एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हुआ है। जैसे यहाँ पूछ दिया कि चीफ जस्टिस कौन बने हैं, तो आप जानते हैं कि एन वी रमना बने हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following was named sports person of the decade at the 2021 sport star ACES award. तो राइट आंसर क्या होगा? विश्वनाथन आनंद होगा, sportsman of the decade. Next question है, Gulzar was awarded the 66 Filmfare award for best lyrics for the film. तो बेस्ट लिरिक्स के लिए गुलजार को किस फिल्म के लिए जो है पुरस्कार दिया गया है? तो छपाक के लिए मिला है। इसमें हीरोइन थी शायद दीपिका पादुकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mridula Sinha, Mridula Sinha who passed away in November 2020 was the first women governor of dash. तो मृदुला सिन्हा जिनकी मृत्यु हो चुकी है, निधन हो गया है उनका, तो वो पहली महिला राज्यपाल थी किस स्टेट का? तो गोवा का, है ना, गोवा हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, finance, finance minister Nirmala Sitharaman announced the setting up of dash mega textile park across the country over 3 years. अब देखिए ये भी क्वेश्चन रिपीट हुआ है, है ना। तो यहाँ पे हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि 7 जो है यहाँ पर मेगा टेक्सटाइल पार्क जो है सेटअप होने वाला है आने वाले 3 साल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 2020 टूर डी फ्रांस जीता है? टूर डी फ्रांस जो है, टूर डी फ्रांस जो है किसने जीता है? तो तदेश पोगशक यहाँ पे होगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, union budget 2021-22 allocated a total amount of dash towards health and wellbeing. तो स्वास्थ्य और भलाई के लिए कुल कितना राशि आवंटित किया गया है? तो ये किया गया है 2,23,846 करोड़ रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2021 तक भारत के संविधान में कितनी अनुसूची थी, अनुसूचियां थीं, कितने जो हैं शेड्यूल्स थे अप्रैल 2021 तक? तो आप सब लोग जानते हैं 12 शेड्यूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, along with India which of the following countries was crowned joint winner at the 2020 online FIDE chess olympiad. तो भारत के साथ जो है निम्नलिखित में से किस देश को 2020 ऑनलाइन फिडे शतरंज ओलंपियाड में संयुक्त विजेता का ताज पहनाया गया है? तो रसिया का पहनाया गया है। ऐसे भी भारत और रसिया का दोस्ती तो सब लोग जान, सब लोग जानते ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the Swiss organisation I Q air world air quality report 2020, which of the following is the most polluted capital city in the world. अब यहाँ पर आपको ये आंसर देते वक्त बहुत ही शॉकिंग लगेगा आपको कि दिल्ली है यहाँ पर राइट आंसर।
कौन जो है दुनिया का सबसे प्रदूषित राजधानी शहर है? दुनिया का, समझिए इतना सारा कंट्रीज है, उसमें सबसे पॉल्यूटेड कैपिटल सिटी कौन है? दिल्ली है। यहाँ पर इतना ज़्यादा पॉल्यूशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी ऑफ पॉपीज के ऑथर कौन है? सी ऑफ पॉपीज के ऑथर कौन है? सी ऑफ पॉपीज के ऑथर है अमिताभ घोष। ये सब ऐसे राइटर है जिसका बुक SSC में आता ही आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड टॉयलेट डे 2020 का थीम क्या था? वर्ल्ड टॉयलेट डे 2020 का थीम क्या था? राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर sustainable sanitation and climate change. Sustainable sanitation and climate change जो है ये है थीम। और ये होता कब है? ये होता है 19 नवंबर को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the largest dome in India as of April 2021? तो निम्नलिखित में से कौन जो है अप्रैल 2021 तक भारत का सबसे बड़ा गुंबद है? भारत का सबसे बड़ा गुंबद कौन है? तो गोल गुंबद हो जाएगा राइट आंसर। चलिए, तो इस वीडियो का फ्री पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा? तो SSC Crackers के टेलीग्राम चैनल पे, और नीचे भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, बाकी इस सेशन को देखकर आपको ये समझ में आ गया होगा कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि अक्टूबर से लेकर अप्रैल 2021 तक का पूछा गया है। और अगर आप CHSL और MTS के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को भी अक्टूबर से लेकर मई जून तक का करंट अफेयर्स अच्छे से कवर करना होगा, क्योंकि SSC वहीं से ही पूछेगा। ओके गाइस, बाकी अगर आपने अभी तक जीके और स्टैटिक जीके का और करंट अफेयर्स का पीडीएफ कोर्स नहीं लिया है SSC Crackers का, तो वो पीडीएफ कोर्स आप ले लेंगे। वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में ही है, क्योंकि लास्ट टाइम है और लास्ट टाइम में रिवीजन के लिए वो एकदम स्मार्ट पीडीएफ है, उसमें सब कुछ जो है आपको एकदम टॉपिक वाइज दिया हुआ है, है ना। और हम वहाँ पर जनवरी 2021 से लेकर मार्च 2022 तक का करंट अफेयर्स आप लोगों को दिए हैं। और अब जो है वहाँ पर हम अक्टूबर 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक का भी करंट अफेयर्स अपडेट कर देंगे। ठीक है, तो चलिए हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट। और इस पीडीएफ कोर्स का लिंक नीचे ही होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।